Hello dear student, welcome to our channel PKP. आज के सेशन में करेंगे क्लास नाइन्थ साइंस चैप्टर एट, जो कि आपका एनसीईआरटी से लिया गया है, मोशन चैप्टर से। पूरा एक्सरसाइज जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको पूरा क्लियरली किया जाएगा अच्छे से, ठीक है। और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बिकॉज़, uh, जैसे कि हम वीडियो आपके लिए बना रहे हैं, ठीक है, तो आपको एक सपोर्ट दे रहे हैं, तो लाइक करने में क्या जाता है आपका। सो प्लीज़ do like, ठीक है, बिकॉज़ उससे एक हौसला क्रिएट होता है।
स्टार्ट करते हैं सेशन। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, An athletes complete one round of a circular track of diameter 200 meter in 40 seconds. What will be the distance covered and the displacement at the end of 2 minutes 20 second? ठीक है, डायामीटर दे दिया इन्होंने, कितना, 200 metre, means this is the diameter. Clear. What will be the distance covered and displacement at the end of 2 minute 20 second. तो ये डायामीटर है और एक सर्कुलर ट्रैक कंप्लीट करने में इसको कितना लग रहा है, 40 सेकेंड लग रहा है, ठीक है। तो 2 मिनट 20 सेकेंड बाद डिस्प्लेसमेंट कितना होगा एंड डिस्टेंस कितना होगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है, आपको एक पॉइंट समझ आ रहा होगा, ये और ये यहाँ से यहाँ तक जो कवर किया जा रहा है, इसमें डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपको समझ आ रहा है, ठीक है। तो डायामीटर हो गया कितना, 200 मीटर। रेडियस की अगर हम बात करें तो डायामीटर का हाफ होता है, तो रेडियस हो जाएगा आपका 100 मीटर। टाइम दिया हुआ है आपको वन राउंड के लिए 40 सेकेंड। टोटल वो कितने टाइम तक ट्रेवल कर रहा है, 2 मिनट 20 सेकेंड। एक राउंड के लिए उसको 40 सेकेंड लग रहे हैं, बट टोटल वो 2 मिनट 20 सेकेंड तक वॉक कर रहा है, यानी कि रनिंग कर रहा है। तो 2 मिनट 20 सेकेंड को कन्वर्ट कर लें आप किसमें, सेकेंड में। तो 2 मिनट का मतलब कितना हो गया, one one twenty second and this 20 total हो गया 140 सेकेंड, यानी कि 40 सेकेंड में वो वन राउंड लगा रहा है। नाउ आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि 140 सेकेंड में, ठीक है, तो 140 सेकेंड में वो कितना राउंड लगाएगा, क्वेश्चन यहाँ पर ये राइज होता है। जब 40 सेकेंड में वो एक राउंड लगा रहा है तो 140 सेकेंड में वो कितने राउंड लगाएगा, तो आप इसको x की वैल्यू लेट कर लें और क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकाल लें। तो x इज इक्वल टू हो जाएगा 140 डिवाइडेड बाई 40, ठीक है, और इसको आप डिवाइड करके देखेंगे 3.5 आएगा, यानी कि three and three round and half round, यानी कि थ्री एंड हाफ राउंड वो लगाएगा 140 सेकेंड में। तो डिस्टेंस पूछा गया है, डिस्टेंस ट्रबल्ड, कितना डिस्टेंस उसने कवर किया। तो एक डिस्टेंस की ये पूरे की अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाता है, टू पाई आर, ठीक है। टोटल कितने राउंड लगा रहा है, तो N into two pi R करेंगे। एन की वैल्यू हमने फाइंड आउट किया है 3.5, तो आपको क्या करना है, 3.5 से टू पाई आर को मल्टीप्लाई कर देना है। 3.5 इंटू टू इंटू पाई की value twenty two by seven and R की वैल्यू 100।
सेवन फाइव से थर्टी फाइव पॉइंट में आ जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, वन पॉइंट जीरो हो जाएगा, तो ऑलमोस्ट इसकी वैल्यू तो वन आ गई, ठीक है। Now twenty two and hundred बचा है तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी टू हंड्रेड मीटर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा डिस्टेंस ट्रेवल्ड, ठीक है। नाउ डिस्प्लेसमेंट की अगर बात करें तो डिस्प्लेसमेंट आपका क्या होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, है ना। तो कितना लिया गया है, 200 metre. Displacement after 3.5 round diameter of the track is 200 metre, because समझिए आप यहाँ पर देखो ये है ना, तो डिस्प्लेसमेंट जब निकालते हैं तो यहाँ से इसने स्टार्ट किया तो फिर से यहीं पर पहुँच गया, तो कितना हुआ, फर्स्ट राउंड के लिए जीरो, फिर से सेकेंड राउंड के लिए जीरो, थर्ड राउंड के लिए डिस्प्लेसमेंट जीरो, अब बचता है पॉइंट फाइव यानी कि हाफ राउंड के लिए, तो हाफ यहाँ से यहाँ चलेगा तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्प्लेसमेंट आप देखेंगे 200 मीटर आ जाएगी। तो इस थ्री राउंड के लिए तो जीरो ही हो जाएगा, फिर लास्ट जो हाफ राउंड बचता है उसके लिए 200 मीटर, यानी कि डिस्प्लेसमेंट टोटल देखेंगे तो आ जाएगा 200 मीटर। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, Joseph jogs from one end A to the other end B a straight 300 metre road in 2 minute 30 second. A है, बी है, यहाँ से यहाँ तक वो जॉगिंग करता है, 300 मीटर की ये डिस्टेंस है, 2 मिनट 30 सेकेंड लेता है एक राउंड के लिए। And then turn around and jogs 100 metre back to the point C in another 1 minute. यहाँ से यहाँ तक जाने में उसको लगे 2 मिनट 30 सेकेंड, ठीक है। फिर अगेन उसको यहाँ से सी तक आने में कितना लग गया, 100 मीटर, ये कवर किया कितने मिनट में, 1 मिनट में। What are Joseph's average speed and velocity in jogging from A to B and from A to C? Means यहाँ से यहाँ तक की वेलोसिटी पूछा है एंड स्पीड एवरेज, और फिर ए टू सी के लिए पूछा गया है। तो वेलोसिटी या स्पीड, स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है, क्लियर। तो अब ए टू बी तक की अगर हम स्पीड देखें तो डिस्टेंस कितनी है, 300 मीटर है, ठीक है, ये हो गया। और टाइम कितना लग रहा है इसको, 2 मिनट 30 सेकेंड, और 2 मिनट 30 सेकेंड को आप कन्वर्ट कर लें तो 2 मिनट का मतलब 120 और 30 का मतलब ऐड कर दें तो 150 सेकेंड में वो 300 मीटर कवर कर रहा है। तो इसको आप 150 ले लें, ठीक है, डिवाइड कर दें, 0 से 0 कैंसिल, 15 टू ज़ा 30, यानी कि 2 मीटर पर सेकेंड हो गया स्पीड, ठीक है। तो एवरेज स्पीड आ गया 2 मीटर पर सेकेंड। ऐसे ही अगर हम वेलोसिटी की बात करेंगे, एवरेज वेलोसिटी, तो वेलोसिटी क्या लेते हैं, डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय टाइम, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट आपका कितना आ जाएगा, बिकॉज इतना ही जा रहा है, वापस तो आया नहीं अभी तक, ए से बी तक की बात हो रही है, तो ए से बी के लिए अगर आप देखेंगे तो डिस्प्लेसमेंट भी आपका 300 ही है और टाइम 150 ही है, तो 2 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा ये भी, ठीक है। बट अब इन्होंने दूसरा जो क्वेश्चन पूछा फ्रॉम ए टू सी, यानी ए टू सी के लिए डिस्टेंस अगर आप देखेंगे तो कितना हो रहा है, 300 ये गया, फिर 100 वापस आया, तो कितना हो गया डिस्टेंस अगर हम देखेंगे तो टोटल हो गया 400, ठीक है, और समय कितना लग गया तो टू मिनट थर्टी सेकेंड वो था और वन मिनट यानी कि थ्री मिनट थर्टी सेकेंड लगे हैं, तो थ्री सिक्स वन एट्टी और थर्टी ऐड कर दें इसमें तो टू टेन सेकेंड आ जाएगा। ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका four hundred divided by two ten. कैसे समझ आया? ए टू बी तक के लिए थ्री हंड्रेड मीटर था, फिर बी टू सी के लिए तो टोटल ए से सी के बीच की पूछी जा रही है डिस्टेंस, तो distance three hundred plus hundred, four hundred distance हो गई। ठीक है, और टाइम कितना हो गया, इसके लिए टू एंड हाफ मिनट लग रहा था, two point three zero, two minute thirty second, और फिर से वन मिनट, तो थ्री मिनट थर्टी सेकेंड लग रहा है। तो थ्री मिनट को अगर हम सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे वन एट्टी आ जाएगा और थर्टी को ऐड कर दो इसमें तो टू टेन सेकेंड आ जाएगा, two hundred ten second. Divide कर देंगे तो one point nine metre per second आ जाएगा। सेम डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो ये ए है, ये सी है, ये थ्री हंड्रेड गया था यहाँ से बी तक, बी से फिर से वो वापस आया सी पॉइंट तक हंड्रेड मीटर। ठीक है, तो अब ए से सी तक की मिनिमम डिस्टेंस देखिए कितना है, तो थ्री हंड्रेड में से हंड्रेड माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा टू हंड्रेड, यानी कि अब डिस्प्लेसमेंट आपका कितना हो गया टू हंड्रेड हो गया, और समय आपका कितना लग जाएगा तो टू टेन ही लगेगा। डिवाइड करके देखेंगे तो zero point nine five metre per second आ जाएगा। तो I hope आपको डिस्टेंस और अगर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की डेफिनेशन क्लियर है तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से समझ आ जाएगा। ओके, और हाँ, अगर कोई डाउट आपको रह जाता है, क्वेश्चन समझ नहीं आता है, जो पॉइंट नहीं समझ आता आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन किया करें। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, Abdul while driving to school computes the average speed for his trip to be twenty kilometre per hour. On his speed दिया हुआ है S is equal to, on his return trip along the same route there is less traffic and the average speed is thirty kilometre per hour. What is the average speed for the Abdul's trip. देखो एक पॉइंट आप इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये तो आपको ही पता है कि जब स्कूल ओपन है, कॉलेज ओपन है, ऑफिस ओपन है, तो सुबह का टाइम है, मॉर्निंग का टाइम है, दोपहर का टाइम है, तो कैसा होगा वहाँ पर बहुत ज़्यादा ही भीड़ भाड़ होगी। जब मॉब ज़्यादा होगा तो वहाँ पर स्पीड आपको स्लो हो ही जाएगी। ठीक है, और वहीं पर जब आप वापस आ रहे हैं तो रूट थोड़ा सा आपको खाली मिला तो एवरेज स्पीड, because वहाँ ट्रैफिक कम था, तो ट्रैफिक कम था तो स्पीड आप बढ़ा सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एवरेज स्पीड निकालने को बोला तो दो तरीका है एवरेज स्पीड निकालने का। एक तो ये इन्होंने जो फॉर्मूले के थ्रू दिया है, ठीक है, देखो अगर एग्जाम में आपको नंबर लेना है तो आपको ये करना पड़ेगा, अदरवाइज इसका एक बहुत ही सटीक आंसर है एवरेज स्पीड निकालने का, टू इंटू दो स्पीड है twenty into thirty divided by twenty plus thirty. ठीक है, तो क्या हो जाएगा two into twenty and thirty multiply कर दें, नीचे हो जाएगा आपका ट्वेंटी प्लस थर्टी ऐड कर दो तो फिफ्टी हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दीजिए, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो आप देखेंगे आंसर आपका कितना आ रहा है twenty four kilometre per hour. तो ये वाला भी फॉर्मूला आप नोट कर लें शॉर्ट ट्रिक में, average speed is equal to Two x y divided by x plus y, ठीक है। तो इस फार्मूले से हम लगा सकते हैं। तो x की वैल्यू हो गई ट्वेंटी, y की वैल्यू हो गई थर्टी। तो अब हम जब इसमें निकालेंगे तो two into twenty into thirty divided by twenty plus thirty यानी कि फिफ्टी हो गया। जीरो से जीरो कैंसिल, फाइव सिक्स जा थर्टी, छः दूनी बारह दूनी चौबीस यानी कि सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर आ जाएगा एवरेज स्पीड, ठीक है। ये हो गया इस तरीके से। अब हम इनके थ्रू चलते हैं। जैसे एक दूसरा तरीका होता है जिसके थ्रू आपको मार्क्स मिलना होता है। तो जब आप जा रहे हैं उस टाइम का आप लेट कर लें डिस्टेंस कितना हो गया एक्स और एवरेज स्पीड कितनी है ये, तो आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है, speed is equal to distance by time, ठीक है। तो अब आपको टी वन निकालना है, T one is equal to क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस कितनी है एक्स है, स्पीड कितनी है ट्वेंटी है, ठीक है। ये फर्स्ट हो गया। ऐसे ही टी टू निकाल लो तो डिस्टेंस हो जाएगी एक्स और स्पीड कितनी हो जाएगी थर्टी, क्योंकि रूट सेम है, रास्ता उतना ही आने जाने का है, तो डिस्टेंस हमेशा सेम ही है, ठीक है। तो टी वन टी टू पता चल गया। तो टोटल टाइम अगर आप देखेंगे तो दोनों को ऐड कर देंगे तो T one plus T two, ठीक है। जब इनको ऐड करेंगे तो x plus twenty plus x plus thirty, thirty और ट्वेंटी का एलसीएम ले लेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा, ठीक है। और सॉल्व कर लेंगे तो जैसे ये सिक्सटी आ गया तो अब ट्वेंटी थ्री जा क्या होता है सिक्सटी होता है तो थ्री एक्स हो जाएगा, और थर्टी टू जा होता है सिक्सटी तो टू एक्स हो जाएगा। इनको ऐड कर देंगे तो फाइव एक्स बाई सिक्सटी हो जाएगा। फाइव से सिक्सटी को कट कर देंगे ट्वेल्व आ जाएगा, तो एक्स बाई ट्वेल्व मिल जाएगा आपको, टोटल टी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब डिस्टेंस आने का और जाने का, तो x प्लस एक्स कितना हो गया टू एक्स हो गया। तो स्पीड इज इक्वल टू क्या हो जाएगा टोटल डिस्टेंस यानी कि two x divided by total time x by twelve, ठीक है। तो x से x कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा two by one by twelve, twelve ऊपर चला जाएगा तो टू इंटू ट्वेल्व का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर, ठीक है। आप दोनों ही तरीके से कर सकते हैं, जो तरीका आपको अच्छा लगा आप दोनों ही अपना सकते हैं, नंबर दोनों में मिल जाएंगे, ऐसा कोई इशू नहीं है कि नहीं मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, A motor boat starting from rest on a lake accelerate in a straight line at a constant rate of 3 meter per second square for 8.0 second. How far does the boat travel during this time? ठीक है, एसिलरेशंस दिया हुआ है, ए की वैल्यू गिवन है, टी की वैल्यू गिवन है, ठीक है। How far does the boat travel during this time, distance पूछ रहा है, ठीक है। और फॉर्मूला आपका क्या होता है, देखो motor boat starting from rest, initial velocity कितनी दी हुई है, जीरो दी हुई है, तो इनिशियल वैल्यू पता है, ए की वैल्यू पता है, टी की वैल्यू पता है, डिस्टेंस निकालनी है ना। तो फॉर्मूला सेकेंड मोशन आपका फॉर्मूला क्या होता है, S is equal to U T plus half A T square, बस इसी फॉर्मूले पे पुट कर दीजिए। यू की वैल्यू जीरो because initial zero है, तो ये पूरा का पूरा टर्म क्या हो गया जीरो हो गया, एंड हाफ ए की वैल्यू है थ्री, टी की वैल्यू है एट इंटू एट, ठीक है। तो टू फोर जा एट, अब मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर एट जा थर्टी टू, ठीक है, इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा आपका 96 मीटर, ठीक है। तो ये हो गया डिस्टेंस निकल के आगे कितनी, 96। Boat travelled a distance of 96 metre, ठीक है। How many questions remaining? Okay, there are total 10 questions. So fifth question और कर लेते हैं, बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे फिर, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर 5 है, A driver of a car traveling at a 52 kilometer per hour applies the brake and accelerate uniformity in opposite direction. Car traveling यानी कि ये वेलोसिटी दी हुई है, ठीक है, किस स्पीड से, 52 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दिया हुआ है। The car stops in 5 seconds and another driving going at 3 kilometer per hour in another car applies his brake slowly and stop in 10 second. ठीक है, ये कार चल रही है यूनिफॉर्मली मोशंस में एसिलरेट कर रही है, बट, अ, जब ये स्टॉप होती है 5 सेकेंड लेते हैं। दूसरा, दूसरी ड्राइविंग 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से है, ये ब्रेक लेती है तो ये 10 सेकेंड में स्टॉप होती है। On the same graph paper plot the speed versus time graph for the two cars, which of the two car travel farther after the brakes were applied. ठीक है, कौन सी कार बहुत स्पीड में चल रही है अप्लाई करने के बाद, ब्रेक अप्लाई करने के बाद। सो, ये क्वेश्चंस हम देख लेते हैं कि किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको लग रहा होगा कि बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, नो नॉट एट ऑल। क्या करना है आपको, देखो इसी में मैं समझा देती हूँ कि एक आपको ग्राफ लेना है, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर 1 2 3 से आपको 10 सेकेंड तक लेना है, बिकॉज टाइम आपको कितना दिया हुआ है, जो सेकंड कार है वो 10 सेकेंड में 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, अ, रुकती है, ब्रेक लगा रही है, ठीक है। और इधर आपको 5 सेकेंड में ये वाला कर रहा है, ठीक है, और इधर आपको लेना है स्पीड 2 4 6, यानी कि इस तरीके से, जैसे यहाँ पर लिया 2 4 6 8 10 12 20 तक, ठीक है। और इधर, अ, जो समय लिया है, टाइम लिया है, ये 1 2 3 करके 10 सेकेंड तक, बिकॉज क्वेश्चंस में जो हाईएस्ट दिया था वो 10 सेकेंड में स्टॉप हो रहा था और लोएस्ट 5 सेकेंड में, तो 1 से 10 लिया गया था ये, ठीक है। अब देखो, अ, कार 1 की स्पीड है 52 किलोमीटर आवर, तो 52 को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मल्टीप्लाई करके आप देखेंगे तो ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन एंड टू ट्वेंटी सिक्स ज़ा फिफ्टी टू, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव टू ज़ा ten plus three thirteen, one thirty by nine, और इसको जब डिवाइड करेंगे तो fourteen point four four something आएगा, 14.5। तो इसीलिए जो इसका ग्राफ बनेगा 14.5, इसकी स्पीड कितनी आ गई फोर्टीन फाइव पॉइंट फाइव, और समय कितना ले रहा है, ये टाइम ले रहा है 5 सेकेंड स्टॉप होने में, तो इसका ग्राफ आप इसको मिला देंगे, इस तरीके से बन जाएगा कार 1 के लिए। कार 2 का है 3 किलोमीटर पर आवर, कितने सेकंड में स्टॉप हो रही है, 10 सेकंड में, तो 10 सेकंड से इसका बनेगा 3 किलोमीटर पर आवर स्पीड है, तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो 0.8 कुछ करके आएगा, तो 1 के आसपास आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है। अब आप इनको मिला देंगे तो इस तरीके से आपको दो ट्रायंगल मिल जाएगा, एक ट्रायंगल ये दूसरा ट्रायंगल ये वाला, ठीक है। तो अब आपको क्या निकालना है, which of the follow car travels farther after the brakes were applied, कौन सी कार ज़्यादा दूर तक जाती है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, तो डिस्टेंस पूछा गया है, तो ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। यहाँ पर इस ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, half base into height. Base कितना लिया है आपने 5 और हाइट आपने कितनी ली है 52 किलोमीटर पर आवर है, इसको मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे हम, ठीक है। ये आ जाएगा टू नाइन जा और टू ट्वेंटी थ्री जा सिक्स जा, ठीक है। और फिर इसे कट कर देंगे, ये आ जाएगा 13। और अब आप इनको five into five into thirteen by nine करके देखेंगे तो जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा thirty six point one five metre, one one metre, ठीक है। सेम ऐसे ही अगर हम सेकेंड कार के लिए देखेंगे तो हाफ बेस कितना हो जाएगा 10 सेकेंड और हाइट कितनी हो जाएगी 3 किलोमीटर पर आवर, इसको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री सिक्स जा एटीन और फाइव टेन जा फिफ्टी डिवाइडेड बाई नीचे सिक्स टू जा ट्वेल्व और फिफ्टी बाई ट्वेल्व करेंगे तो ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट पॉइंट वन सिक्स करके आ जाएगा, तो ये आ जाएगा मीटर। तो कौन ज़्यादा डिस्टेंस ले रहा है, तो आप देखेंगे thirty six point one one metre आ रहा है, ये फोर पॉइंट वन सिक्स मीटर आ रहा है। तो आपको समझ लाना है कि कार वन की जो है वो फार्दर डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, तो इस तरीके से आपको आंसर लिख देना है, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। बस आपको ये ग्राफ बना के देखना है, बहुत इजी है, कोई डिफिकल्ट नहीं है। अगर आपको नहीं समझ आता है तो आप फिर से एक बार मैं समझा देती हूँ। इस तरीके से आपको एक्स और वाई ग्राफ प्लॉट करना है। समय मैक्सिमम जितना दिया उतना ही लें, तो 10 सेकंड दिया तो आप 1 2 3 करके 10 सेकंड कर देंगे। और इधर हम मीटर पर सेकंड में ले रहे हैं, ना कि हम किलोमीटर पर आवर में ले रहे हैं, हम मीटर पर सेकंड में ले रहे हैं टू टू ट्वेंटी तक, ठीक है। तो जब आप पहली कार की स्पीड को आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो 14.5 मीटर पर सेकंड में आ जाएगा ये। तो यहाँ पर 14.5 पर आप देख लेंगे। और दूसरा 3 किलोमीटर पर आवर है, इसको 1 मीटर पर सेकंड के आसपास आ जाएगा, तो ये 1 के आसपास हो जाएगा। और ये 10 सेकेंड में ब्रेक ले रहा है स्टॉप होने में, ये 5 सेकेंड में, तो इसको मिला देंगे। अब डिस्टेंस निकालनी है तो इसका एरिया और इसका एरिया दोनों का निकालना, डिस्टेंस आ जाएगी ऑटोमेटिक, ठीक है। सो इस तरीके से पता चल जाएगा कि कार 1 है जो मैक्सिमम डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है। सो इस तरीके से क्वेश्चन 1 टू 5 हम कर लेते हैं। नेक्स्ट 5 6 टू 10 हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। और वीडियो को please do like share subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching.